दोस्तो मध्धे परदेश जो की एरिया वाइज हमारे देश का दूसरा सबसे बड़ा राज्य है और अगर आबादी के लिहाज से देखे तो ये पांचमें स्थान पर आता है इस राज्य की भौगौली की स्थिती कुछ ऐसा है कि ये इंडिया के बिलकुल सेंटर में स्थीत है अगर पिछले दस सालों का रिकॉर्ड देखे तो मध्धे परदेश के कुछ सहर काफी तेजी से ग्रो हुए है तो आईए आज के इस वीडियो में हम जानेंगे इस राज्य के पांच ऐसे सहरों के बारे में जो आज के टाइम पे काफी तेजी से आगे बढ़ रहे है तो इस लिष्ट में नमबर फाइब पे हैं उज्जैन सिटी जो की सिप्रा नदी के पूर्वी तट परिस्तित मध्य परदेश का एक प्राचीन सहर माना जाता है यहां की कुल आबादी 6 लाग से अधीक है और यह 151.83 किलोमेटर स्कॉाइर एरिया में फैला हुआ है इस सहर को स्मार्ट शिटी मिसन के तहर देश में विक्सित होने वाले 100 भारती सहरों में से एक के रूप में चुना गया है तथा इसके बाहरी हिस्से में मध्य परदेश की सरकार द्वारा 1200 एकड जमीन पर एक इंडुस्ट्रियल एरिया स्थापित किया जा रहा है जिसके बन जाने के बाद यह उज्जैन की एकॉनमी को काफी बड़ा बूश्ट देगा यूं तो यह सहर अपने ग्वालियर फोर्ट को लेकर पूरी दुनिया में मसूर है जिसे हिस्टॉरिक सिटी या फिर सेंट्रल इंडिया का विंटर कैपिटल भी कहा जाता है ग्वालियर पिछले कुछ सालों में सिच्छा के एक महतोपून केंदर के रूप में विक्सित हुआ है यहां की कुल आबादी 1.7 मिलियन की है और यह सहर तीन तरफ से सिथोली, बानमोर और मालनपुर के इंडस्ट्रियल एरिया से घिरा हुआ है जिससे इस सहर के प्राइवेट सेक्टर में रोजगार की धेरो संभावनाए है यह सहर भारत के टियर 2 सिटिज के अंतरगत आता है जो कि मध्य प्रदेश में आबादी के लिहास से तीसरा सबसे बड़ा सहर है जवलपुर को इंडिया के वन ओफ दा मेजर एजुकेसनल हब के रूप में भी जाना जाता है तदा यह इस राजे का एक महतोपून परसाशनिक, बेपारिक और इंडस्ट्रियल केंद्र है जहां पर बेहतर रोट नेटवर्क, रेलवे स्टेशन और एयरपूर्ट जैसे सुईधाय मौजूद है नमबर टू भोपाल सिटी यह मद्धे परदिस की राजधानी होने के साथ ही भोपाल जिले और भोपाल डिविजन दोनों का परसाशनिक मुख्याले है इस सहर को दे सिटी ओफ लेक्स के नाम से भी जाना जाता है जो की इंडिया के वन अफ दे ग्रीने सिटीज में सुमार है इसके इलाब़ दोजार इक्किस में भोपाल की एस्टीमेटेड जीडिपी 20.7 बिलियन यूएस डॉलर की है जो की 8.5 परशेंट की ग्रोथ रेट के साथ आगे बढ़ रहा है नमबर वन इंडोर सिटी यह मद्धे परदेश में सबसे अधिक आबादी वाला और एरिया वाइज यहां का सबसे बड़ा सहर है इंडोर खाने पीने के 56 दुकान और खुबसूरत चूडियों के लिए भी काफी परसिद्ध है इसके अलावा यह सहर सोचता के मामले में पूरे देश में नमबर वन पे आता है जिसकी सबसे बड़ी वज़ा है यहां के लोगों में सफाई के प्रती जाग रुपता साथ ही इंडोर एकनॉमिकली भी एक काफी स्ट्रॉंग सिटी है जहां के एस्टीमेटिड जीडिपी 25 बिलियन यूएस डॉलर की बताई जाती है जहां के लोगों में जाती है